नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Nurture Your Future में। 5 Minutes Maths के 1300 plus formula revision series Topicwise के Algebra में Logarithms में आपका स्वागत है। जितने भी formula रिलेटेड हैं Logarithms से, उस सारे इस वीडियो में डिस्कस होंगे। मेरा नाम है Aman Mishra, तो आप देख रहे हैं Nurture Your Future, और प्लीज़ मैं कहूँगा कि सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी दबा लें। चलिए शुरू करते हैं। तो कोई भी सीरीज चालू करने से पहले मैं उसके टर्मिनोलॉजी को एक्सप्लेन कर देता हूँ, ठीक है। तो इसकी भी टर्मिनोलॉजी है कुछ एक्स वाई ए सी के, जितने भी इस्तेमाल होंगे इस वीडियो में सब के सब क्या है, पॉजिटिव रियल नंबर है। और नेचुरल नंबर क्या है, एन, स्मॉल एन, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। 103 formula पहले भी हम लोग देख चुके हैं, उसे देखने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देख सकते हैं, ठीक है। तो एक सौ चौ, वन हंड्रेड फोर्थ formula कह रहा है आपसे डेफिनेशन ऑफ लॉगरिथम क्या है। वाई बराबर log a, log base a x को लिखा जा सकता है कब, जब ये एक्स की वैल्यू ए की पावर वाई हो। मैं, आप formula रिवाइज करने आए हैं, मुझे लगता है उम्मीद होगी कि आप लॉगरिथम जानते होंगे, लेकिन फिर भी मैं बता दे रहा हूँ, इस चीज़ को इस फॉर्म में भी लिखा जाने का एक तरीका होता है लॉगरिथम, ठीक है। इसमें यह कहता है कि ए की पावर ऐसी क्या चीज़ की जाए, what question mark, कि वह वाई एक्स आ जाए, सॉरी ए की चार्ज ऐसी क्या चीज़ की जाए कि वो एक्स आ जाए। देखिए ए बेस ए है ना, तो ए की चीज़ ऐसी क्या की जाए कि एक्स आ जाए। तो यहाँ पर है वैल्यू इसकी वाई, ए की पावर वाई की जाए कि एक्स आ जाएगा। तो इस चीज़ को इस तरह फॉर्म में, इसको पढ़ने का तरीका, हाँ ये लॉगरिथम ये कहना चाह रहा है, ऐसा लिखा हो तब समझ जाइएगा आप, ठीक है। अगले फॉर्मूले की तरफ चलते हैं हम लोग। ए की देखिए अब ये लॉग वन बेस ए है, तो मतलब क्या पूछ रहा है, ए की पावर ऐसा क्या किया जाए कि वन आ जाए। तो डेफिनेटली कोई भी नंबर की पावर जीरो करोगे तो वन आ जाएगा। इसमें वही पूछ रहा है एक सौ वन हंड्रेड सिक्स में कि ए की पावर ऐसा क्या किया जाए कि ए आ जाए, तो डेफिनेटली आपको ए की पावर वन करना पड़ेगा तो ए आ जाएगा। तो मुझे लगता है ये तीनों formula आपको तैयार हो गया होगा। अगले फॉर्मूले की तरफ चलते हैं। ये पूछ रहा है कि ए की पावर ऐसा क्या किया जाए कि जीरो आ जाए। ए की पावर आप देखिए, ए की पावर जीरो ऐसा क्या किया जाए कि जीरो आ जाए, तो उसके लिए आपको माइनस इन्फिनिटी या प्लस इन्फिनिटी करना पड़ सकता है। कब, जब ए की वैल्यू ग्रेटर देन वन है तो माइनस इन्फिनिटी कीजिए, और ए की वैल्यू लेस देन वन है तो प्लस इन्फिनिटी कीजिए, ठीक है। ये formula था। अब और इम्पोर्टेंट formula, जब log base a x into y लिखा हुआ है तो आप इसको इस फॉर्म में भी तोड़ सकते हैं, ठीक है। अब आप जो भी मैंने पहले बताया कि ए की पावर ऐसा क्या किया जाए कि एक्स वाई है, वैसे रिलेट करके देखिए आप, और फिर सोचेंगे तो आपको पता चल जाएगा क्यों लिखा जाता है। फिर अब ये देखिए, लेकिन एक और चीज़ है यहाँ पे बहुत बच्चे ये भूल कर देते हैं कि लॉग, ये जो लॉग है बेस ए एक्स plus y और ये ब्रैकेट बंद। मतलब ये क्या कर रहा है, ए की पावर ऐसा क्या किया जाए कि x प्लस वाई आ जाए। इस चीज़ को इसके बराबर कर देते हैं जो कि log base a x into y. बल्कि ये गलत है, ये नहीं होता है, ये होता है, अलग अलग है। इस चीज़ को यहाँ पे मैं आपको स्पेशली मेंशन कर रहा हूँ, याद रखिएगा, ठीक है। अगले फॉर्मूले की तरफ देखते हैं, वही यहाँ मल्टीप्लाई था, यहाँ डिवाइड हो रहा है, तो यहाँ पे सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, यहाँ प्लस था, ठीक है। तो ये भी फॉर्मूला हो गया। वन हंड्रेड टेंथ ये कह रहा है कि कोई भी अंदर अंदर जो है, जैसे कि ये वाला है ना, x की पावर n है, तो ऐसे जैसे कि टू की पावर थ्री होगा, लॉग बेस मान लेते हैं कुछ भी a, तो a की पावर ऐसे क्या किया जाए कि टू की पावर थ्री आ जाए। तो ये जो थ्री चीज़ है ना, इस चीज़ को आप यहाँ उठा के ला से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। इस चीज़ को ऐसे भी लिख सकते हैं three into log a base a two, log two base a ऐसे लिखा। तो ये जो एन है वो चीज़ बाहर आके यहाँ मल्टीप्लाई हो सकती है, ठीक है। सिमिलरली यहाँ थ्री की जगह वन अपॉन थ्री होता, मतलब कि ये क्यूब रूट ऑफ टू होता। तो भाई पावर और रूट में कोई डिफरेंस नहीं होता है, मैं रूट वाली वीडियो में बता चुका हूँ। वही चीज़ यहाँ पे भी हो रही है, वन अपॉन में एन मल्टीप्लाई हो जा रहा है। तो मेरे ख्याल से ये दोनों formula और तैयार हो गया आपका। फिर अगला देखिए, ये सबसे इंपॉर्टेंट formula है, इससे भी आप एकदम याद ही कर लीजिए। ये लॉग एक्स बेस ए है, इस चीज़ को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, log x base c by log a base c. ये क्या हो रहा है कि ये एक्स वाला एक्स ही रह रहा है और नीचे ए जो बेस था वो डिवाइड में आ गया है, ये बेसिकली डिवाइड हो रहा है बीच में, ठीक है। ये इरेज कर दे रहा हूँ मैं सारा, तो आप यहाँ देख सकते हैं कि डिवाइड हो रहा है बीच में। ऐसे भी लिखा जा सकता है इस चीज़ को, यहाँ पे बेस सी आ जाएगा, कोई भी अलग तरह का बेस कुछ भी यहाँ लिख सकते हैं बेस की तरफ, लेकिन बेस का भी एक लिमिट होगा, क्या ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए और वन के बराबर नहीं होना चाहिए, तभी वो वाला बेस ला सकते हैं। अच्छा, इस चीज़ को आप इस तरह भी लिख सकते हैं मल्टीप्लाइकेशन के फॉर्म में। ऐसा इसलिए करते हैं हम लोग कि कोई उस टाइप का बेस अगर सब कॉमन लेने के लिए या फिर उस तरह सॉल्व करने के लिए किया जा सकता है। formula जब हम लोग इसको यूज़ करेंगे तब इसका formula इस्तेमाल आता है, ठीक है। अगले फॉर्मूले की तरफ देखते हैं, लॉग C बेस ए को हम लोग log a one upon log a base c लिख सकते हैं। क्यों लिख सकते हैं इसको हम लोग थोड़ा जल्दी से देख लेते हैं। देखिए लॉग C इस वाले फॉर्मूले का इस्तेमाल कर रहे हैं वन हंड्रेड ट्वेल्व का, log c upon log a ऐसे लिख सकते हैं हम लोग, लिख सकते हैं कि नहीं। अच्छा, यहाँ पे ए की जगह कोई भी सी सी लिख सकते हैं, तो यहाँ हम लोग सी सी लिख दे रहे हैं, कोई भी बेस लगा सकते हैं ना जब इस तरह डिवाइड कर रहे हैं तो। तो हमने यहाँ सी लगा दिया। अब लॉग सी की पावर सी, पहले शुरू शुरू में formula बताया था, ये वन हो जाता है, और ये क्या हो गया one upon log a base c. ये चीज़ को भी समझ में आ गया होगा मेरे हिसाब से। अगला formula है, ये बोल रहा है कि क्या, ये बोल रहा है कि x को हम लोग a to the power log x to the base a ऐसा लिख सकते हैं। अब ऐसा क्यों लिख सकते हैं, बेसिकली ये देखिए मैं आपको एक और चीज़ बता दे रहा हूँ, ये पावर है ना log x base a, a की पावर, ये ए उड़ के चला गया यहाँ पे और एक्स आ गया यहाँ पे, ऐसे कन्वर्ट हो जाता है। तो ये क्या हो गया, एक्स की पावर लॉग ए ए, ए और ये क्या हो जाता है, वन हो जाता है। अब ये कैसे आया, ठीक है, तो दोनों तरफ लॉगरिथम ले लीजिए। इसको मैं बताऊंगा आपको जब लॉगरिथम पढ़ाऊंगा तब, अभी formula देखिए आप बस, ठीक है। तो ये सब समझ में आ गया। एक सौ वन हंड्रेड फिफ्टीन formula आपसे कह रहा है कि लॉगरिथम टू बेस टेन, ऐसे बोला पढ़ा जाता है, log x to the base tenth को हम लोग लॉग एक्स के फॉर्म में लिख सकते हैं। जहाँ पे भी आपको लॉग एक्स दिखेगा आप समझ जाइएगा कि उसका बेस क्या है, टेन है, ठीक है। उसी तरह होता है कुछ नेचुरल लॉग्स, क्या होता है, नेचुरल लॉगरिथम, इसमें उसको हम लोग एल एन एक्स की फॉर्म में लिखते हैं, मतलब उसका बेस ई होता है। आप सोचेंगे आप ई क्या है, तो ई होता है लिमिट किस चीज़ का, x tending to infinity of what, one plus one upon k to the whole power k. और इसकी वैल्यू कितनी होती है ई की, ई की वैल्यू होती है, जब इसको सॉल्व करेंगे तो आपको पता चलेगा two point seven one eight two eight one eight two eight, ऐसे चलता जाएगा ये। तो ये चीज़ क्या होगी, एल एन एक्स जब भी लिखा हुआ मिलेगा तो समझिएगा बेस ई है। तो इसका आपको ये एक चीज़ याद रखना होगा, जैसे कि ये बता रहा है कि लॉग एक्स है, तो लॉग एक्स को आप अभी अभी फॉर्मूले से कोई भी बेस लगा सकते हैं। लॉग एक्स है मतलब बेस टेन होगा, फिक्स है। Log x upon log ten ऐसे लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं। और इसकी बेस ई कर दीजिए आप, जिसको हम लोग एल एन बोलते हैं, यहाँ एल एन एक्स है, वन अपॉन एल एन टेन हो गया। वन अपॉन एल एन टेन की वैल्यू आप याद रखिए zero point four three four two nine four, ठीक है, इंटू एल एन एक्स। बाकी मैं आपको यहाँ पे बेस टेन के साथ टू और फोर ये सब नहीं बताने जा रहा हूँ, वो सब आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। अगला formula है, ये कह रहा है आपसे वन हंड्रेड एटीन लास्ट formula है, एल एन एक्स को हम लोग वन अपॉन लॉग ई जो कि बेस टेन होगा into log x base ten को लिख सकते हैं। इसकी वैल्यू होती है one upon log e base ten की वैल्यू होती है two point three zero two five eight five into log x. तो ये आपको अगर याद रहेगा तो formula, तो आप जल्दी से लॉगरिथम को सॉल्व कर सकते हैं दिमाग लगा कर। तो यहाँ तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, thanks for watching. Please like it, comment it, subscribe it and share to your friends for more update, ठीक है। और ऐसे ही फ़ायदा उठाइए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए, इतनी इंटरेस्टिंग सीरीज आ रही है। चलिए मिलते हैं आपको अगली वीडियो में।